Hi everybody, it's me Suman Malik और इस वीडियो में डिस्कस करेंगे Shankari Prasad versus Union of India 1951। इस केस को शुरू करने से पहले मैं आपको इसका थोड़ा सा बैकग्राउंड बता देती हूँ कि इस केस में हुआ क्या था। देखिए, हमारी सोसाइटी में ज़मींदारी प्रथा बहुत पहले से चली आ रही है और इसमें क्या होता था, जो ज़मींदार लोग होते थे उनके पास बहुत सारी प्रॉपर्टी, बहुत सारी लैंड हुआ करती थी जिस पर उनका मालिकाना अधिकार था। और सोसाइटी में दूसरी तरफ इस तरह के लोग थे जिनके पास कोई प्रॉपर्टी नहीं थी, तो प्रॉपर्टी जो है बहुत ही अनईक्वल वे में डिस्ट्रीब्यूट थी लोगों के बीच में। तो गवर्नमेंट को चाहिए था कि वो इस तरह की लैंड को एक्वायर करे और वो इक्वली डिस्ट्रीब्यूट करे और पीपल वेलफेयर के लिए उसको इस्तेमाल में लाए। तो गवर्नमेंट जो है लैंड एक्विजिशन एक्ट लेकर आए जिससे इन ज़मींदारों की प्रॉपर्टी को एक्वायर किया जाने लगा। अब ये जो शंकरी प्रसाद जो ये पर्सन है, ये एक ज़मींदार था बिहार के अंदर। जब इसकी प्रॉपर्टी को एक्वायर किया तो ये पर्सन हाई कोर्ट में गया, ये कहते हुए कि Article 13 of Indian Constitution ये कहता है कि लेजिस्लेचर कोई भी इस तरह का law नहीं बना सकता है जो फंडामेंटल राइट्स को इन्फ्रिंज करता हो। राइट टू प्रॉपर्टी उस टाइम लोगों के पास था और वो इन्फ्रिंज हो रहा था, तो इस बेसिस पे लैंड एक्विजिशन एक्ट को वॉइड कर दिया जाए। जब ये मैटर कोर्ट में था तब गवर्नमेंट जो है first amendment of Indian Constitution लेकर आई 1951। उसमें आर्टिकल 31 ए और 31 बी और नाइन्थ शेड्यूल बनाया गया। 31 ए और 31 बी जो है वो लेजिस्लेचर को पावर देता है कि वो इस तरह के लॉज बनाए। और जो नाइन्थ शेड्यूल है उसकी स्पेशलिटी ये है कि अगर कोई एक्ट या law नाइन्थ शेड्यूल में डाल दिया जाता है तो आप उसका Judicial Review नहीं कर सकते। It means वो जुडिशरी की स्क्रूटनी से बाहर चला जाता है, राइट। तो आप देखिए, अगर किसी law को चैलेंज ही नहीं किया जा सकता, फिर चाहे वो आपका फंडामेंटल राइट इन्फ्रिंज करे या कुछ भी करे, जब आप उसे चैलेंज ही नहीं कर सकते तो आप कोर्ट में क्यों जाएंगे उसके लिए, राइट। तो जितने भी लैंड एक्विजिशन एक्ट थे उन्हें उठाकर नाइन्थ शेड्यूल में डाल दिया, जिससे जो लैंड एक्विजिशन एक्ट है उनका ऑब्जेक्टिव जो है वो अचीव किया जा सके और वो लोगों की प्रॉपर्टी एक्वायर कर सकते। अब देखिए, उस टाइम पे ज़रूरी भी था और ठीक भी था। अगर लोगों की प्रॉपर्टी एक्वायर नहीं होगी तो उसका ऑब्जेक्टिव जो है वो फेल हो जाएगा, राइट। तो अब कोर्ट में जो है फर्स्ट अमेंडमेंट चैलेंज किया गया। आ, आ, ये क्वेश्चन उठा कि क्या लेजिस्लेचर को पावर है कि वो कॉन्स्टिट्यूशन के किसी भी पार्ट को अमेंड करे इंक्लूडिंग द फंडामेंटल राइट्स। और आर्टिकल 13 और आर्टिकल 368 का जो स्कोप है उस पर भी क्वेश्चंस उठे, राइट। तो जब ये मैटर पटना हाई कोर्ट से ट्रांसफ़र होकर मतलब जाकर वो सुप्रीम कोर्ट में जब वो गया, तब कोर्ट ने क्या कहा इसके बारे में देखिए। कोर्ट ने कहा कि जो आर्टिकल 13 है उसमें law के बारे में बात की गई है, ना कि अमेंडमेंट के बारे में। उसमें स्पेशली law वर्ड इस्तेमाल किया गया और यहाँ पर फर्स्ट अमेंडमेंट आया है, तो इसीलिए वो आर्टिकल 13 से बाहर है। आर्टिकल 13 जो है वो सिर्फ law से रिलेटेड चीज़ों के बारे में बात करेगा, ना कि अमेंडमेंट से रिलेटेड। तो अमेंडमेंट सबको पता है, आर्टिकल 368 में अमेंडिंग पावर दी गई है, राइट। तो इस हिसाब से जो फर्स्ट अमेंडमेंट आया है वो वैलिड है, ना कि इनवैलिड, राइट। अब कोर्ट ये कहती है जो पार्लियामेंट की जो पावर है that parliament can amend any part of the constitution including the fundamental rights. तो आ, लेकिन फंडामेंटल राइट हो या फिर अमेंडमेंट हो तो लेजिस्लेचर को जो basic structure of the constitution है उसे देखकर, उसे ध्यान में रखकर ही वो अमेंडमेंट कर सकती है। इसमें कोर्ट ने ये कहा। अब कोर्ट के इस डिसीजन को बहुत क्रिटिसाइज़ किया गया था। इससे ये लग रहा था कि जैसे कि लेजिस्लेचर के पास इतनी पावर आ गई है कि that it can can made any change in the constitution, it can amend any part of the constitution. तो uh, इस केस का डिसीजन बहुत क्रिटिसाइज़ किया और बाद में जो है uh, सज्जन सिंह और शंकरी प्रसाद इन दोनों केसेस के जजमेंट्स को ओवर रूल कर दिया गया गोलकनाथ केस में। तो इस केस को हम Judicial Review का भी पहला केस समझते हैं क्योंकि नाइन्थ शेड्यूल आया था फर्स्ट अमेंडमेंट से और फर्स्ट अमेंडमेंट को इसी में चैलेंज किया गया था। तो Judicial Review का भी फर्स्ट अमेंड फर्स्ट केस है। तो आई होप कि आपको ये वीडियो पसंद आया हो और अगर if you like then please subscribe my channel और if you don't like then then it's okay, no problem.